पत्नी बोली, आलू का पराठा बना दूँ आज आपको? पति बोले, नहीं नहीं, रहने दो, मैं इंसान ही ठीक हूँ। बड़ी आई जादूगरनी। हिंदी के प्रोफेसर ने क्लास में पूछा, गाली की परिभाषा बताओ। स्टूडेंट बोला, अत्यधिक क्रोध आने पर शारीरिक रूप से हिंसा न करते हुए मौखिक रूप से की गई हिंसात्मक कार्यवाही के लिए चुने गए शब्दों का समूह, जिसके उच्चारण के पश्चात मन को असीम शांति का अनुभव होता है, उसे हम गाली कहते हैं। प्रोफेसर बोले, आपके चरण कहाँ हैं प्रभु? एक लड़का अपने दोस्त से बोला, यार मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में एक बंदा इतनी दुख भरी शायरियाँ भेजता है कि अब तो मैं भी उसकी गर्लफ्रेंड को मिस करने लगा हूँ। एक ट्रेन में प्रेमी युगल यात्रा कर रहा था। प्रेमिका ने प्रेमी से कहा, प्लीज़ तंग न करो, मेरा सिर दर्द कर रहा है। प्रेमी ने प्रेमिका का सिर चूमा और फिर पूछा, अब दर्द कैसा है? प्रेमिका बोली, अरे वाह, दर्द तो गायब हो गया। थोड़ी देर बाद प्रेमिका बोली, प्लीज़ तंग ना करो, मेरी आंखें दर्द हो रही है। प्रेमी ने उसकी आंखों पर किस किया और फिर पूछा, अब दर्द कैसा है? प्रेमिका प्यार से बोली, वाह, दर्द तो गायब हो गया। इतने में सामने बैठा बुजुर्ग उम्मीद से उठा और लड़के से पूछा, बेटा क्या बवासीर का इलाज भी कर लेते हो? एक महत्वपूर्ण सुझाव, कभी बहुत दुखी हो तो अपनी शादी का वीडियो उल्टा चला कर देख लें, मज़ा आ जाएगा। आपकी पत्नी आपके गले से हार उतारेगी, कार में बैठेगी और मायके लौट जाएगी और आप डांस करते करते अपने घर लौट जाएंगे।